Hi guys, welcome back to my channel Kashish cookbook. आज हम बहुत ही डिलीशियस रेसिपी बनाने वाले हैं, वो है chana chaat. So without any further delays let's get started our recipe. हमने हाफ़ के जी चना लिया है, उसे हमने वॉश कर लिया है। और वो पानी को हमें फेंक देना है। और उसमें पानी डाल के छः से सात घंटे या फिर ओवरनाइट रखना है हमें। ये देखिए हमने सात घंटे चना भिगाया हुआ है, कैसा फूल गया है ये चना। एंड हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए। धनिया powder one and half tablespoon, garam masala one tablespoon, हींग एक चुटकी, टू टेबलस्पून मिर्च powder, one and half tablespoon chole masala, one and half tablespoon नमक, हाफ़ टेबलस्पून हल्दी, वन टेबलस्पून ज़ीरा। और हमें चाहिए कड़ी पत्ता आठ से दस पत्ते, थोड़ा सा धनिया, वन टेबलस्पून चाय पत्ती चाहिए, टू टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, तीन से चार हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। प्याज को हमें स्लाइस में कट करना है, दो बड़े साइज़ की। एंड हमें चाहिए टोमेटो प्यूरे, तीन से चार टोमेटो को ग्राइंड में ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिए। अब एक पतीला लेंगे, उसमें हम आधा लीटर पानी डाल देंगे। अब उसमें वन टेबलस्पून चाय पत्ती ऐड करेंगे और उसे बॉईल होने तक पकाएंगे। अब चनों में जो पानी है उसे निकाल देंगे। उसे एक कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे।
चाय पत्ती के पानी में बॉईल आना स्टार्ट हो चुका है। अब पत्ती के पानी में बॉईल आ चुका है। अब हम गैस को ऑफ़ करके इसे छान लेंगे और कुकर में डाल देंगे। और उसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ताकि वो चनों के ऊपर तक के आ जाए। अब हम इसकी लिड लगा देंगे और उसे हाई फ्लेम पर एक विसल तक कर पकाएंगे। देखिए एक विसल आ गई। अब हम इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे। तक कुक करेंगे लो फ्लेम पे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम वन टेबलस्पून ऑयल ऐड कर देंगे। अब हम उसमें स्लाइस्ड की हुई प्याज भी ऐड कर देंगे। हमें प्याज को लाइट गोल्डन होने तक का पकाना है। अब हम उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर देंगे और उसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमें अदरक लहसुन की पेस्ट को भी लाइट गोल्डन करना है। देखिए पेस्ट लाइट गोल्डन हो चुका है। अब हम इसमें टोमेटो प्यूरे ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छी तरीके से कुक कर लेंगे। अब हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर देंगे और कड़ी पत्ता भी।
अब हम इसमें सारे ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे। गरम मसाला, हींग, मिर्ची पाउडर, छोले मसाला, नमक, हल्दी, धनिया पाउडर और ज़ीरा। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए, छोले भी अच्छी तरीके से पक गए हैं, मैश हो रहे हैं अच्छी तरीके से। अब हम छोलों को मसाले में ऐड कर देंगे। और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। हमें गार्निशिंग के लिए इंग्रेडिएंट्स चाहिए। हाफ हाफ कप प्याज चाहिए, हाफ कप टोमेटो, थोड़ा सा दही, प्लेन सेव और हरा धनिया। पहले हम इसके ऊपर दही ऐड कर देंगे, थोड़ा सा टोमेटो, प्याज, सेव। और थोड़ा सा हरा धनिया।
थोड़ा सा रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे, थोड़ा सा छोले मसाला, धनिया पाउडर, टोमेटो केचप। और इमली केचप। देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी खट्टी मीठी चना चाट रेडी है। आप भी ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही टेस्टी होती है। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल Kashish cookbook को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.